सब्सक्राइब कीजिए गैजेट्स एन रिपेरिंग यूटीब चैनल को और बेल आइकॉन को दबाएए ताकि लेटिस रिपेरिंग रिलेटेड वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकते हैं जो प्रेस आपके सामने रखा है याप अपने होम पे भी रिपेर कर सकते हैं देखिया आपको लाइट जलता हो दिखता है डेखर कोई जल रहाहा है मतलब इसका कॉयल बदलाएगए ठीक कहारेगा यह तो आप सीरज से वीचेः कर सकते है यह वीडियो जो घर पररे less repair करना चाते हैं यह वीडियो उनके लिए बना रहा हूँ कि ओके सबसे पहले हम इससे open करते हैं open करने के बाद देखते हैं जो नीचे terminal होते हैं इनके नीचे से Northern तो ने हुपा है कोई अपन नहीं गुआ है क्योंकि अपन नहीं गुआ है कि इसके दुबारा कॉईल चेक कर लिए कॉईल ओपन इसमें हम अभी नया कोईल डालवाएगे हम अभी कॉईल रिप्लेस करने जा रहे हैं शुरू में इसे चेक कर लिए यह तो बनाने के बाद इसा भिक्त होता है कोईल ओपन रहता है कि यह कोईल लाइट जल रहा है याने अपना कॉईल सही है फिर इसे स्वीरिज में चेक करके बताता हूँ तो दोस्तों इससे रिटिंग कॉईल कहते हैं और इसके ऊपर यह जो लगा है इसे अलबेश्टा कहते हैं जो पुराना कॉईल निकला होता है उसमें से उसका कुछ इस्सा जो कॉईल के टर्मिनल प्रेस को टैच होते हैं उस जगे लगाते हैं क्योंकि कभी इसमें यह लगाना ज़रूरी रहता है या तो फिर प्रेस शॉक मारने लगते हैं अगर वो टर्मिनल प्रेस को नीचे टच होने लगे तो ओक्या दोस्तों इससे फिटिंग करते टेम तुड़ी साउधाने बरत में होता है को यह लग चुका है को अगर प्रेस करने के बात इसे एक बात चेक कर लेते हैं अगर दोस्ता अब इससे बॉड़ी से भी टच करके देखना है या तो यह शॉर्ट है या बॉड़ी से टख है वेसे हम सीरिस से भी चेक करते हैं यह लाइट जल रही है अब इसके बॉड़ी से पॉइल शॉर्ट तो नहीं यह चेक करना जरू जरू होता है कोई शॉर्ट नहीं लाइट नहीं जल रहा है अब यह अपने से फिट कर देते हैं तो दोस्तों इससे अब मभी चेक करते हैं दोस्तों यह हीटिंग होना शुरू हो गया है दोस्तों इसमें जैसे आप वाइल रिप्लेस करते हैं और अलबेस्ट लागाते हैं तो शुरू में इसका दूआ निकलना जाईरन बाद में इसका दूआ निकलना बंद हो जाता है अगर आपको पसंद आगा होंगा तो प्लीज लाइक कर दिये